हेलो एवरीवन, दोस्तों गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सब। दोस्तों यहाँ पर ITI के लिए दोस्तों हर रोज़ यहाँ पर 2 से 3 वीडियो हम लेके आते रहते हैं। जितने भी नई नई वैकेंसी या कभी वैकेंसी होती है दोस्तों, यहाँ पर हर एक ट्रेड के लिए न्यू न्यू अपडेट दोस्तों मैं इस वीडियो में लेकर आता रहता हूँ। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट, इस वीडियो को पूरा देखना। चैनल पर दोस्तों नए होंगे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना। दोस्तों मैं बात करता हूँ और जो वैकेंसी है Delhi metro rail corporation limited की तरफ दोस्तों वैकेंसी आई हुई है। A joint venture of the government of India of government of Delhi, the lifeline Delhi. Advertisement number दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर नोटिफिकेशन नंबर दिया गया है 2/6/2023 दोस्तों नोटिफिकेशन है। Recruitment of the non executive for the DMRC Mumbai project on deputation post retirement contractual engagement price basis. दोस्तों जो भर्ती है ना ये कॉन्ट्रैक्चुअल बेस पे है और यहाँ पर हर एक कैटेगरी के लिए जो है दोस्तों यह वैकेंसी निकाली गई है। तो चलिए हम दोस्तों दिखाते हैं डिपार्टमेंट और पोस्ट नेम और पोस्ट कोड, इसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या है, आपको कैसे अप्लाई करना है, फीस कितनी है, एज कितनी है, सारे इन्फॉर्मेशन दोस्तों इस वीडियो पर आपको देने वाले हैं। तो दोस्तों एक बार फिर से मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा इस वीडियो को पूरा देखना, लाइक करके सब्सक्राइब जरूर कर देना। दोस्तों यहाँ पर जो सबसे पहली वैकेंसी यहाँ पर दोस्तों रोलिंग स्टॉक की है, सुपरवाइजर पोस्ट है और टेक्नीशियन पोस्ट है। दोस्तों यहाँ पर 3 year engineering degree diploma in electrical equivalent trade in government recognise university institute में है। और दोस्तों टेक्नीशियन के लिए matriculation 12th pass and ITI certificate electrician से, मतलब दोस्तों यहाँ पर 12वीं या फिर ITI electrician होना चाहिए, NCVT SCVT से आप जो है अप्लाई कर सकते हैं। E&M supervisor and technician, दोस्तों यहाँ पर दो तरह की vacancy, 3 year engineering degree diploma in electrical equivalent trade from a government recognise university matriculation. दोस्तों टेक्नीशियन के लिए ITI plus 12th यहाँ पर कंपलसरी मांगा गया है। ट्रैकेशन दोस्तों यहाँ पर जो नेक्स्ट पोस्ट है ट्रैकेशन का है, ट्रैक्शन का है, सुपरवाइजर और टेक्नीशियन। इसमें दोस्तों यहाँ पर 3 ईयर डिप्लोमा मांगा है इलेक्ट्रिकल ने, ठीक है। लेकिन यहाँ पर टेक्नीशियन के लिए दोस्तों आपको 12th पास है, मैट्रिकुलेशन <coughs> या फिर 12th pass and having ITI in electrician trade. दोस्तों ये जो है यहाँ पर रिक्वायरमेंट है। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पर है S&T है, सुपरवाइजर एंड टेक्नीशियन है। दोस्तों यहाँ पर सुपरवाइजर के लिए दोस्तों आपको 3 इंजीनियरिंग डिग्री या diploma in electronics computer engineering, information technology, electronics communication and industrial integrated electrical. दोस्तों यहाँ पर जो टेक्नीशियन का जो पोस्ट है वो दोस्तों यहाँ पर matriculation class 12 and having ITI, NCVT या फिर SCT electrical mechanic. दोस्तों यहाँ पर दो तरह की वैकेंसी है यहाँ पर देखिए। दोस्तों जो नेक्स्ट यहाँ पर है सिविल एंड ट्रैक और नेक्स्ट है ऑपरेशन। इसे दोस्तों आप सिविल टेक सुपरवाइजर है और टेक्नीशियन है। सेम थिंग दोस्तों यहाँ पर 12th पास या 10th pass plus ITI होना चाहिए और इसमें 3 ईयर डिग्री होनी चाहिए।
सुपरवाइजर दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा डिफरेंस है qualification, 3 year engineering diploma in degree in discipline या BSc honours in physics chemistry math या BSc physics chemistry math होना चाहिए, गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी या फिर इंस्टीट्यूट। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर एज लिमिट की। एज लिमिट कितनी होनी चाहिए। उम्र की बात करें, the age limit of candidate applying on deputation basis shall be 55 year. कम से कम दोस्तों 55, सॉरी अधिक से अधिक 55 ईयर होने चाहिए, उससे अधिक वाले अप्लाई नहीं कर सकते। The age limit of the candidate applying PRCE basis shall 62 year, इससे अधिक वाले लोग अप्लाई नहीं करते, उससे नीचे वाले ही अप्लाई कर सकते हैं। लिमिट मतलब दोस्तों यहाँ बाउंड्री होती है। पे एंड इम्यूलेंट कितनी सैलरी होगी। The selected candidate shall continue to draw prevent department pay plus duration allowance and applicable under the government of India. दोस्तों यहाँ पर आपको जो यहाँ पर एप्लीकेबल होगा अलाउंस मिलेगा, साथ में यहाँ पर जितने भी सुविधाएं होंगी वो सभी इसमें इंक्लूड होंगी। For candidate selected for PRC basis, देखिए दोस्तों यहाँ पर पोस्ट है, इसके बाद यहाँ पर पेमेंट है और सैलरी है। दोस्तों यहाँ पर कंसोलिडेटेड फी पर मंथ दोस्तों यहाँ बात किया जा रहा है। In retired equivalent IDA grade of the 37,000 से लेकर 1,15,000 दोस्तों करीब इसकी जो है फीस दोस्तों पर मंथ 50,000 रुपये है। आप लोग देख लेना दोस्तों यहाँ पर जो भी फीस है और डिटेल दी गई है। बाकी यहाँ पर दोस्तों स्क्रीनिंग प्रोसेस देख सकते हैं। आपका जो वेबसाइट दोस्तों यहाँ पर वेबसाइट है www.delhimetrorail.com। मतलब दोस्तों इससे आप वेबसाइट पर आप क्लिक करेंगे तो आपका ब्राउज़र में दोस्तों वेबसाइट ओपन हो जाएगी। ओपन होने के बाद आप यहाँ से आराम से जो यहाँ पर जो वांट निकली हुई है दोस्तों उसको अप्लाई कर सकते हैं और सारी प्रक्रिया वहाँ से आप अप्लाई प्रोसेस कर सकते हैं। शेड्यूल दोस्तों यहाँ पर schedule of the selection, last date of the recipient of the duly filled in application along with the relevant documents through speed post और email 16/6/2023। Incomplete application और application receipt after the due date will be rejected. अगर आप ड्यू डेट के बाद दोस्तों अप्लाई करते हैं तो आपको जो है रिजेक्ट कर दिया जाएगा। और दोस्तों यहाँ पर बाकी डिटेल यहाँ पर दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। Executive director HR Delhi metro rail corporation limited, metro Bhawan, fire bridge lane, Barakhamba road, new Delhi. ये दोस्तों ऑफिस का जो है एड्रेस है। बाकी यहाँ पर ये फॉर्म है दोस्तों, फॉर्म है advertisement of annexure first DMRC application format. दोस्तों यहाँ पर आपको detail, post name, department, post code, applying for one option, supervisor, ठीक है, applicant name, father's name, date of birth, age, year, सब कुछ आपको फिल करना है, month, days, mobile number, email ID, category, detail, state, pin code, ये सभी आपको जो है इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे क्वालिफिकेशन, पार्टिकुलर सब्जेक्ट, इंस्टीट्यूट्स और पासिंग ईयर सब कुछ आपको फिल करना है। नीचे आएंगे दोस्तों यहाँ पर टोटल एक्सपीरियंस वगैरह फिल कर देना है अगर है तो, date of the last past regular examination, ठीक है। और जो भी यहाँ पर एक्टिविटी है दोस्तों जो गिवन है यस नो में आपको जवाब देना है और फॉर्म को आगे हॉबीज़ वगैरह आपको फिल करना है। सिग्नेचर ऑफ the candidate आपको सिग्नेचर करना है, मोबाइल नंबर, ईमेल ID डाल करके। इसके बाद डॉक्यूमेंट्स आपको क्या क्या अपलोड इंक्लूड करना है दोस्तों ये गिवन है, ठीक है। ये सब आपको डॉक्यूमेंट्स लेके आपको जो है क्या करना है, इंक्लूड करना है। तो दोस्तों ऐसे ही आपको अप्लाई करना है। वेबसाइट मैंने बता ही दिया है, वेबसाइट आपको जानने की दोबारा ज़रूरत नहीं है। दोस्तों वेबसाइट www.delhimetrorail.com आप विजिट करेंगे, आपको ये जो है नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, अब मिलता है अगले वीडियो में। जय हिंद।